बारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं पढ़ाते हैं और रोज भारत को गालिया लेते हैं और तिलवाते हैं ऐसे लोगों की आखें थोड़ी खुलें उस द्रश्टी से मैंने कुछ दस्तावेज इकठे करना शुरू गया और मेरे गुरू धरमपाल जी ने एक बिन मुझे कहा के देखो अगर भारत वासी नालाइक होते निकम्मे होते नकारा होते कामचोर होते इनमे कोई गुण ही नहीं होता तो हजारों लाखों साल से ये भारत देश चल कैसे गया होता आप जानते हैं भारत कितना कुराना नहीं मालूँ कम से कम एक करोड वर्ष की बात कही जा देखो दुनिया के एंत्रोपोलोजिस्ट और सोशल साइंटिस्ट भारत के बारे में अब ये मानने लगे हैं कि ये देश हजारों नहीं, लाखों नहीं कुछ करोड वर्ष पुराना और कुछ करोड वर्ष की जब हम गिंती करते हैं तो भारत में गिंती वहां से शुरू होती है जिस व्यक्ति के नाम पर इस देश का नाम भारत बढ़ा बरत और बरत का जन्म आज से आठ करोड कुछ लाख वर्ष पहले वुआ आज का नहीं है बरत दो पाँच हजार साल करें और ये पुराने शास्त्र जो हमारे हैं जहां पर ये कैलकुलेशन है एक्जेक्ट कैलकुलेशन लगवग साड़े आठ करोड साल के आसपास बैठता है इतना पुराना देश तो एक दिन मेरे गुरू ने कहा कि सोचो जरा कल्पना करो भारत की कहानी पुराने शास्त्रों में भगवान आदीनाथ से शुरू है जैन समाज के जो सबसे पहले तीरधां कर हुए उनके समय से शुरू है अब वो सारे के सारे दस्तावेजों को दुनिया के सामने जब रखते हैं तो वो ना तो उनको सुई कार करते हैं ना नकार पाते वो ये नहीं कहते कि ये गलत है लेकिन वो ये कहते हैं कि हमें ये समझने में तकलीफ होती है कि कोई देश करोड़ों साल से कैसे जिन्दा रह सकता है कारण क्या है वो करीब साड़े-4000 साल कोरान है इटली के पहले कोई देश नहीं था और ये इटली वही देश है जिसको पुराने जमाने में रोम कहा जाता था तो रोम के समय से वो गिनते हैं कि हमारे यहां तो यहां से शुरुआत हुई है तो उनके यहाँ अधिक से अधिक पुराना देश कोई है तो वो 5000 साल मान सकते हैं भारत करोड साल के जादा है तो वो comparison करते हैं तो यह मानते नहीं लेकिन वो यह कहते हैं कि इनको नकार भी नहीं सकते क्योंकि भारत में 8 करोड 50 लाक साल पहले के बहुत सारे प्रमान और चिन मैसे मिलते हैं जो यह सिद्ध करते हैं कि यह देश पहले था तो इतना पुराना देश बिना साइन्स और टेकनोलोजी के कैसे चल गया बिना सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के कैसे चल गया बिना किसी नियाए व्यवस्था के कैसे चला बिना किसी चिकित्सा व्यवस्था के कैसे चला यह तो एकड़म असंबभ है और अगर आप भारत को थोड़ा ठीक से जाने और घूमे भारत में तो किसी भी गाउं में चले जाएए छोटे से छोटे गाउं में उस गाउं का इतिहास कम से कम आपको हजार साल पुराना मिल जाएगा मैंने हिंदुस्तान में दस हजार गाउं देखे हैं पिछले पंदरे साल में कोई भी गाउं पाँच सो साल से कम पुराना नहीं है पाँच सो साल तो मिनीमम एज है उनकी और वो अपनी एज कैसे गिनते हैं उन सभी गाओं में कोई न कोई ऐसा मंदिर है जिसको बनाने की डेट उस पर लिखी होई है और मंदिर तभी बनता है जब कोई बस्ती बस जाती है कोई खाली इस्थान में मंदिर नहीं बना करते हैं जहां मनुश्यों की बस्तियां होती हैं मनुश्यों के गाओं बस जाते हैं वहीं मंदिर बना करते हैं तो इन सभी गाओं में जो मैंने देखे हैं दस हजार साल वो सोरी दस हजार गाओं वो सभी गाओं में कोई मंदिर है कोई देवाले है भले वो तूटा हुआ है भले कुछ खंड खंड है लेकिन उसमें कोई प्रस्तर लगा है पत्थर लगा है उसमें लिखा हुआ है कि ये मंदिर इस साल में बनाया रहा है और वो लिखा है उनकी स्थानिय बाशा में जैसे तमिल नाडू में आप देखो तो तमिल में लिखाए करनाटिक में देखो तो कंड़ में लिखाए गुजरात में जाओ तो गुजराती में लिखाए महराश्ट में जाओ तो मराठी में लिखाए तो वो कहते हैं कि ये मंदिर इतना पुरा ना तो हमारा गाउं भी उतना पुरा था और कुछ-कुछ गाउं में मैं जाता हूं तो वो तो ये कहते हैं कि यहां पर भीम आये थे और उनका पैर बना है देख लो आजाओ हाँ और आप उनसे बहस कर लो, आप हार जाओगे वो कहते हैं, यहां भीम आये थे, भीम का पाओ इतना बड़ा है देखो उनकी गदा यहां रखी थी, वो पत्थर आज भी बताता है कि यहां भीम का पाओ आँ कुछ-कुछ गाओं कहते हैं अर्जुन घूमते घूमते यहां आ गए थे एक बाल जब वो अग्यात वास्त है पांडव यहां आये थे उन्होंने इस गुफा में रहने का 20 दिन 25 दिन कारिक्रम किया था तो अब यह अर्जुन है पांडव है भीम है यह तो आज के नहीं है यह तो लगबख 5000 साल पुराने है मानिक कई गाओं ऐसे हैं जो 5000 साल पुराने है तो इतना पुराना देश जहां पर कोई व्यवस्था नहीं हो तो कैसे चलता है आप जरा अपने घर के बारे में कल्पना करो आपका घर अगर पुराना होता जाए तो उसको टिकाई रखने के लिए कुछ करना पड़ता है उसकी डेंटिंग पेंटिंग कुछ न कुछ करनी पड़ती उसकी सारी व्यवस्थाएं ठीक रखनी पड़ती तब जाके घर जादा दिन तक टिकता है अगर हम घर की देखवाल करना बंद कर दें तो घर बहुत दिनों में खंडर हो जाएगा ऐसे ही देश की देखवाल अगर नहीं हो तो देश भी खंडर हो जाएगा लेकिन यहां देखवाल हुई होगी तो इतने सालों से यह देश चल रहा भारत में बहुत सारे गाउं है जिनके नाम महाभारत की कहानियों में गिने जाते हैं सुने जाते हैं सुनाई जाते हैं बहुत सारे गाउं उनके नाम बिलकुल इसपश्ट और उन गाउं में रहने वाली जातियों के नाम महा भारत की कथाउं में कहे जाते हैं सुने जाते हैं तो ये कोई जूत मूट तो हो नहीं सकता और अभी दुनिया के आधुनिक्तम विज्ञान के केंद्र नासा ने स्विकार किया है कि ये जो महाभारत कभी हुआ वो कल्पना नहीं है वो सच्छा है और अभी नासा ने कुछ फोटोग्रेफ्स रिलीज किये है जो ये बताते हैं कि कभी कुर्शेत्र हुआ करता था जहां पर इस तरह के युद्ध हुए है और उसी नासा ने अभी कुछ फोटोग्रेफ्स निकाले हैं जो सेटलाइट की मदद से लिए गए है कि बगवान श्री राम के जमाने का बनाया हुआ पुल जिसका नाम है सेतु समुद्रम वो आज भी जीवित है मतरास से 40 नौटिकल माईल की दूरी पर और वो पुल शुरू हुआ है भारत से और गया है श्रीलंका तक तो हमने तो पढ़ी है कहानी कि राम जंदर जी ने पुल बनाया था उसमें नल और नील दो बड़े कंस्ट्रक्शन इंजिनियर हुआ करते थे शिविल कंस्ट्रक्शन का जिनको बहुत नौलेज था उन्होंने वो पुल खड़ा किया था पढ़ाए कि नहीं पढ़ा अब मैं नल और नील को कंस्ट्रक्शन इंजिनियर इसलिए कह रहा हूँ कि आपको जल्दी समझ में आए अगर उस जमाने का शब्द इस्तेमाल करूँगा तो आप ढूंडेंगे ये मतलब क्या है इसका तो नल और नील ने वो पुल बना दिया था और वो पुल का डेटिंग अभी हुआ है नासा ने डेटिंग किया है कार्बन डेटिंग आप सब समझते हैं तो पांच लाख तेरे हजार कुछ सौ साल पुराना वो पुल है और अभी भी सुरक्ष है बस इतना ही है कि पहले वो समझतर के उपर होता था अब नीचे चला गया नीचे कैसे चला गया अब पिछले पांच लाख तेरे हजार साल में कितनी सुनामी आये होंगे एक सुनामी तो हमने देखा अपनी आखों के सामने जिसमें 20-20 मंजिल की बिल्डिंग पानी में चली गई तो हजारों सुनामी आये होंगे उससे पानी में चला गया लेकिन टूटा नहीं है क्रैक भी नहीं हुआ है उसके सारे फोटोग्रेफ्स बताते हैं कि वो पूरा का पूरा सुरक्षित है अब शुरू होती है हमारी बार कि अगर पांच लाख तेरे हजार साल पहले बनाया गया कोई पुल आज भी सुरक्षित है तो कोई तो टेक्नालोजी रही होगी उस फुल को बनानी की ऐसे ही तो नहीं बन गया है मैंने हमारे कुछ दोस्तों से कहा कि भाई नासा के पास इसके बारे में जितनी जानकारी है वो सब बेजो कुछ हिंदोस्तानी है जो नासा में काम करते हैं जब नासा ने पहली वार ये photograph's release किये न तो सबसे पहले युरोब के कुछ जर्रल्स में छपे फिर बाद में नियू़्स पेपर में छपे बाद में हिंदोस्तान के भी बहुत सारे नियू़्स पेपर में छपे मैंने वो मंगाई तो अब नासा के वेग्यानिक यहां तक कहते हैं यह पुल ना सिर्फ सुरक्षित है बलकि इसकी डिजाइन भी पूरी सुरक्षित है और इसका अध्यन करने से पता चलता है कि भारत में आज से 5,13,000 साल पहले की टेक्नोलोजी क्या थी वो पुल पता है कैसा है उसकी सबसे बड़ी विशेश्टा है वो पत्थर से बना हुआ है इंट का इस्तेमाल उसमें नहीं है और भारत में आज से लाखों साल पहले पत्थर ही इस्तेमाल होते थे ये इंट बनना तो फिछले लेड़ दो हजार साल में आया उसके पहले पत्थरी होते है और उससे भी बड़ी बात ये है कि उन पत्थरों को जोडने के लिए बीच में कुछ मिटीरियल इस्तेमाल किया गया है वो आज भी सुरक्ष आप जानते हैं आधुनिक विग्यान ने एक टेकनोलोजी लाई है जिसको सीमेंट कहते है सीमेंट की मैक्सिमम लाइफ कितनी है कितनी है पच्छी सो साल मैक्सिमम हंट्रेड इयर्स दुनिया के सीमेंट तक्निकी में काम करने वाले सभी वैज्यानिक कहते हैं कि सीमेंट की अधिक्तम देशी मर जाओं तो भी मेरा ओवे कपन स्वदेशी